पे टाइगर पे 50 डाल दिया, सार्क पे 50 और यहाँ पे जो बाज पछी है उस पे 50 डाल दिया, ठीक है? मेरा पूरा गेस है कि सार्क मारेगा और यहाँ पे आप देख सकते हो, सार्क मार भी दिया, मेरा 24x का अर्नि यहाँ पे मिल गिया सो हेलो एवरिवन मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जो गेमिंग के बारे में और यह काफी पॉपलर गेम है और यहां पे आप अनलिमिटेड पैसे अर्निंग कर सकते हो जैसे कि सुरू में आप देख लिए थे लिका इस वीडि से यहां इस साइड अगर जो पांच मारता है तो लेफ्ट साइड मारेगा और इस साइड पांच मारता है तो यहां पर राइट साइड मारेगा सबसे खुशी की बात है कि इस गेमि में 6X से स्टार्ट होता है और यहां पर 24X तक यहां पर अर्निंग होता है जैसे एक्जाम देख लिए कि कैसे यहां पे आपको अर्निंग करना ठीक है अब यहां पे हम बात करते हैं अर्निंग करने के लिए ठीक है कि अर्निंग यहां पे कैसे करेंगे और कैसे हम गेस करते हैं कि यहां पे कौन सा वेट मारेगा ठीक है तो हम यहां पे सार्क वाला यह मार दिया ठीक ह और डवल करका, विड्रॉल भी करेंगे, और बेंक में, पूरा पैसे, मतलब, बैंक में आ भी जायेगा, यहाँ रिole सक से जो जायेगा, अब अब यहाँ पर 50 वाले, मैं क्लिक कर लेता हूं, ठीक है और यहाँ पर देख सकते हूं, मोर में मैंने 50 रुपे लगा दिया, और यहां पे 25 में 50 रुपए लगा दिया और 100 लगा दिया यहां पे नीचे अब 100 लगाने के यह benefit है कि यह 2x मारेगा अगर जो यह बांज पच्छी मारता है तो मेरा 12x मारेगा ठीक है तो यहां पर हम वेट करते हैं और देख सकते हो कि यह मैंने जो 200 रुपए वेट लगाया था ओ 200 रुपए यहां पे मंकी मारत यहां मेरा लउस गया लेकिन घबराने के कोई बात नहीं है आप देख सकते हो गेम में थोड़ा लॉस होता है बेनिफिट होता है लेकिन अगर जो आफ समजधारी से खेलते हो तो आपका यहां लउस नहीं जागा आपका वेनिफिट बेनि रुपए लगा दिया और यहाँ पे मोर पे भी मैंने 50 रुपए लगा दिया और यहाँ पे जो कबूतर है उस पे भी 50 रुपए लगा दिया ठीक है मेरा गेस है कि इन तीनों में कोई एक मारता है लेकिन यहाँ पे हम गेस करते हैं देखते हैं कौन मार रहा है यहाँ पे जैस के यहां पर देखना 8X मारा रहा है ठीक है इस साइड से इस साइड भी चेंज कर सकता है लेकिन आम यहां पर । मारता है तो इसलिए फिर से मॉर पे 50 लगा और बाज पच्छी पे 50 लगा दी और यहां पे पंडा पे भी 50 लगा दी है ठीक है अब यहां पे पंडा पे इसलिए 50 लगा दे कि 8x इधर भी है और 8x इधर भी है तो मुझे लगता कि इधर से जाएगा तो इधर तक जरूर मारेगा लेकिन मेरा गेस यहां पे गलत हुगा ठीक है यहां पे फिर से rabbit मार दिया 8x से direct यहां पे 6x मार दिया लेकिन घबडानी कोई बात नहीं है 150 रुपए मेरा यहां पे loss गया और next game में यह भी मैं recover करूँगा और ज्यादे benefit के साथ recover करूँगा ठीक है तो अब next game का हम weight करते हैं और यहां पे आप लोग weight करना मैं यहां जो सार्क है उस पे भी weight लगा के दिखाऊंगा आगे चलके और यहां पे weight भी मारेगा 100% क्योंकि मुझे मालू मैं सार्क कभी 20-25 game के बाद मारता है ठीक है तो फिर मैं repeat पे लगा दिया 50 और यहां पे पंची पे दो पंची पे यहां पे 50-50 लगा दिया ठीक है इन तीनों म लोस गया था ओभी रिकवर यहां पे हो गया ठीक है तो यह इसमें केवल मेरा रिकवर हुआ है अगर जोनेश ठीक है मारता है फिर मेरा एश्टरा जाएगा आप लोग देखे थे कि मैंने 1500 से स्टार्ट किया था ठीक है अभी 1500 मेरा है मतलब जितना मैं खेला हूं अभी loss ज हुआ हι मतलब पिर से रिपिट हुआ ही गेम पकले डाल दिया जैसे रेविट और यह पंची और दौनों वाइट पंची में मैं रिपिट डाल दिया ठीक है अब यहां पे वेट करते हैं देखते है कि यहां पे कोन मार रा ठीक है तो यहां पर मैंने सही लगाया था अभी जो मार रहा है ठीक है अब मेरा ये benefit होगा ठीक है जो भी मैं लगाया था ओए 170 सुरुपय का मेरे benefit आ गया ठीक है इसी तरीके सा आपको समझ समझ के लगाना है क्योंकि यहां पर repeat भी बहुत जादे मारता है तो repeat का भी ध्यान दखना है और हमेशा ध्यान दखना है कि आपको six x हमेशा बार बार अगर जो लगाते हो तो सही है क्योंकि eight x और eight x और बारे x बहुत कम मारता है ठीक है और जो चौविस x है इसमें कम से कम बीस बार पच्चीस बार का बाद एक बार एक दो बार लगाने का ट्राई करना क्योंकि हमेशा बारे x नहीं मारता है अब मैंने फिर से more पे डाल दिया white punchy पे डाल दिया और rabbit पे 50-50 डाल दिया क्योंकि मैं 85-50 से खेल रहा हूँ ज्यादक से नहीं खेल रहा हूँ इसलिए क्योंकि मेरे पास balance कम है इसलिए अब यहाँ पे देख सकते हो rabbit मैंने repeat डाला और यहाँ पे six x rabbit फिर से मार दिया यह म अब भी अगर जो धीरे धीरे खेलते हो तो आपको भी यहाँ पे benefit इसी तरीके से आएगा अब next game का हम wait करते हैं ठीक है मैं सोच रहा हूँ कि बड़ा एक बर मारे ठीक है फिर बड़ा पे हम लगाते हैं लेकिन अभी छोटा छोटा मार रहा है जब तक बड़ा नहीं नीचे के जो पंची है वो टोटल बड़ा पंची है जैसे मतलब 12x मारेगा 8x मारेगा ठीक है तो उसका wait कर रहा है कि 12x मारे फिर नीचे लगाते हैं जब 12x मारता है तभी सार्क पे जादे चांस रहता है लेकिन मैंने यहाँ पे 30 रुपए सार्क पे डाल दिया और 20-20 तो देखते हैं यहाँ पे कोई मारता है कि नहीं क्योंकि यह गेम मेरा काफी suspicion दिख रहा था इसलिए वैसे मैं लगा दिया 20-20 करके लेकिन फिर भी यहाँ पे benefit थोड़ा सा आया होगा 25 रुपए benefit आया होगा लेकिन कोई बात नहीं है ठीक है हम wait करते हैं जब तक यहाँ प देखते हैं कि यहाँ पे अभी कौन मारेगा फिर से मेरा चांस 6XC पे लग रहा है तो मैंने यहाँ पे रेबिट पे फिर से 50 डाल दिया और more पे 50 डाल दिया white पंची पे 50 डाल दिया क्योंकि इधर मेरा suspicion था ठीक है इसलिए अब देखते हैं यह वाला मार रहा है कि नहीं म रुपए आ गया ठीक है डियर सो रुपए लगाय थे वो डियर सो रुपए छोड़के 232 रुपए मेरा यहाँ पे बेनिफीट आ गया अभी 1669 रुपए यहाँ पे मतलब ठीक है यहाँ पे लगाने के बाद से हम थोड़ा वेट करते हैं देखते हैं यहाँ पे कोई मारता है कि लॉस जाता है ठीक है थोड़ा वेट करते है और यहाँ पे मेरा सायद लॉस जाएगा ठीक है क्योंकि यहाँ पे 6X मैंने 8X ज्यादा गिस किया था क्योंकि पिछला अब 8X मार रहा था और इसलिए 6X मार गया तो कभी भी ध्यान रखना थोड़ा बहुत बाइलेस जरू 6X पे लगाएं क्योंकि 6X सबसे जादे मारता है सबसे लोग वेट वही है 6X उसके बासे 8X है और फिर यहां पे 12X है ठीक है तो यहां पे आप देख सकते हो कि मैंने यह लॉस गया ठीक है अभी मेरे पास 1900 रुपए बचा है ठीक है फिर भी 400 रुपए मैं बेनिफिट में हूँ अब मैं क्या कता हूँ 100-100 रुपए लगाँगा मंकी पे 100 लगा दिया और यहां पे रैबिट पे 100 और यहां पे जो 6X है उस पे 100 लेकिन मुझा पूरा गेस है कि इ एक बर जरूर मारेगा क्योंकि 8X एक पकड़ा हूँ ठीक है और दो 6X पकड़ा हूँ तो क्योंकि 6X का बार बर भुमा घुमा मार रहा है तो इसलिए मुझे पूरा सस्पीस है कि 6X मारेगा और 6X यहां पे मार भी दिया ठीक है मैंने 300 लगा के 275 रुपए बेनिफिट भी कर लिया ठीक है तो आप जैसे कि यहां पे देख रहे थी मेरे पास 2000 हो गया था ठीक है अभी यहां पे एकाउंट में जूड़ जाएगा कि कितना पैसे हो गया ठीक है यहां पे 277 रुपए मेरा अभी हो गया ठीक है अब नेश्ट गेम का विट करते हैं अब नेश्ट गेम इहां पे सार्ख पे लगाएं और पाचास पाचास इस पे लगा दी अब सार्ख पे मुझे पकड़ना जरूरी है क्योंकि अब जितने भी बेट डालना है तो सार्ख पे डालना जरूरी है क्योंकि काफी time हो गया सार्ख मारे हुए ठीक है इसलिए अब यहां पे मोर पंची पे आ गया तो यह मेरा जो पचास पचास लगाए थे दियर सो यानि 170 रुपए यह मेरा लोस गया ठीक है लेकिन कोई बात नहीं घबलाने की बात नहीं है 170 रुपए लोस गया अभी अगर जो एक बार सार्क मार देता है तो मेरा टोटल यहाँ पे ज्यादे बे तोटल मैंने 1224 एक्स पकड़ा है ठीक है मेरा पूरा गेस जा रहा है यही कि सार्क मारेगा तो मारेगा क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो मोर मारा है ठीक है और सार्क काफी टाइम हो गया मारे हुए इसलिए अगर जो सार्क मारता है तो मेरा अच्छा खासा बेनिफिट होने माला है लेकिन यहाँ पे देख सकते हो सार्क नहीं मारा बारह एक्स मारा लेखिं कोई बात नहीं मेरा बेनिफिट आया 422 रूपय ठीक है अब नीचे मारा है यहँआ पर सार्क को छोड़ते होती है आपकी सबसे बड़ी गलति ए और बाद में आपको पस्तावा मिलेगा ज छाफ ठी के अगर ऐसमें सरण दिने शां मारेगा सांडों शारीम और जहाँ सब्सक्जिका का एंधिक गया केवल 200 रुपय लगा के वो 200 छोड़के मैंने 900 यहां पे 92 रुपय का बेनिफिट कर लिया ठीक है तो इस हिसाब से आप भी खेल सकते हो और ज्यादा बेनिफिट कर सकते हो तो अभी काफी ज्यादा लंबा हो गया यह वीडियो ठीक है तो इस हिसाब से आप खेल के यहां से benefit कर सकते हो अब यहां पर बताता हूं कि आपको जैसे कि यहां पर गेम प्ले देख लिया हो मैंने 1600 से 3400 रुपए यहां पर earning कर लिया ठीक है अब इसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा और description में मैं तीन application का लिंक देखे लिंक देखे हो हो फस्ट अप्लेकेशन यहां पर गेम प्ले केशन यहां पर आपफ लगओ और थर्ड केंस होगे आईडी क्रियेट करने के बाद से आपको 40 रुपे इमेडेटली मिल जाएगा अगर जो आपको रिचार्ज करना होगा तो यहां पर पे का ऑप्सन मिल जाएगा जो पे पे क्लिक करोगे यहां पर बहुत सरा चोन यहां पर छोनतीस सो और यहां पर 3422 रुपए है तक के बहुत मैं 3400 रुपए यहां पर विड़ोल करता हूं 3400 रुपए फिल करने कबाद यहां पर विड्रॉल पर क्लिक कर देंगे यहां पर अप्लिकेशन द्वारा सकसेफूल होगा जैसे यहां पर देख सकते हूं कि म पैसे अर्णिंग करना स्टार्ट करो थैंक यू फिर मिलते नेश्ट वीडियो में